नमस्कार, मैं शालवी। बुधवार की न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है। तिहाड़ जेल कैदियों के लिए देश की सबसे ज्यादा सुरक्षित जेल मानी जाती है, मगर खबर आई है कि इसी जेल में एक कैदी ने दूसरे कैदी की हत्या कर दी। वजह बताई गई बहन के रेप का बदला। पुलिस के मुताबिक आरोपी कैदी ने साजिश के तहत पहले अपने वार्ड को चेंज करवाकर मृतक कैदी के वार्ड में कराया और फिर मौका देखकर उस पर हमला कर दिया। ये हमला किसी धारदार चीज से किए जाने की खबर आई है। बंबई उच्च न्यायालय ने सत्रह वर्षीय बलात्कार पीड़िता को गर्भपात कराने की अनुमति दे दी है। वह पच्चीस सप्ताह की गर्भवती है और सरकारी के ई एम अस्पताल ने गर्भपात न कराने की सलाह दी थी, लेकिन इसके बावजूद अदालत ने गर्भपात की मंजूरी दे दी है। न्यायमूर्ति के तातेड़ और न्यायमूर्ति मिलिंद जाधव की खंडपीठ ने लड़की के पिता की ओर से ये आदेश दिया। कोरोना संकट काल के बीच इकोनॉमी के मोर्चे पर एक राहत की खबर आई है। दरअसल जून महीने में जी एस टी के कलेक्शन में इजाफा हुआ है। आधिकारिक आंकड़े के मुताबिक सरकार ने जून में जी एस टी से नब्बे हजार नौ सौ सत्रह करोड़ रुपए एकत्र किए। आयुष मंत्रालय ने हाल ही में कहा है कि योग गुरु रामदेव की पतंजलि आयुर्वेद कोरोना वायरस संक्रमण का इलाज करने और कोविड उन्नीस के लेबल के दावों के साथ अपनी दवा नहीं बेची जाएगी। दिए आदेशों के अनुसार अब से ये दवाई महज एक इम्यूनिटी बूस्टर के नाम पर बेची जाएगी। तमिलनाडु के नेवेली लिग्नाइट संयंत्र में आज एक बॉयलर विस्फोट में कम से कम छह लोग मारे गए और कई घायल हो गए। अधिकारियों ने कहा कि उन सभी घायलों को अस्पताल ले जाया गया है और जांच चल रही है क्योंकि संयंत्र कार्यात्मक नहीं है। तीन महीने में बिजली संयंत्र में ये दूसरा विस्फोट है जिसमें आठ लोग पिछली दुर्घटना में घायल हुए हैं। अकेडमी ऑफ मोशन पिक्चर्स ने सिनेमा से जुड़े अभिनेताओं, निर्देशकों और अन्य लोगों की सूची की घोषणा की है जिन्हें वर्ष दो हज़ार बीस में सदस्यों के रूप में शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया है। हर साल एकेडमी के सदस्य ऑस्कर पुरस्कारों के लिए नामांकित होते हैं। भारत के अन्य लोगों में बॉलीवुड अभिनेता आलिया भट्ट और ऋतिक रोशन को इस साल ये आमंत्रण मिला है। हालांकि उनसठ चीनी ऐप्स पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। संबंधित कंपनियों को सरकार के सामने अपना मामला पेश कराने का मौका दिया जाएगा। पूछताछ पैनल में तकनीकी विशेषज्ञ भी होंगे जो ये आकलन करेंगे कि इन ऐप्स का इस्तेमाल जासूसी और देश विरोधी गतिविधियों के लिए किया जा रहा था या नहीं। सभी ऐप्स की कंपनीज अड़तालीस घंटे के भीतर सरकार को अपने जवाब और स्पष्टीकरण प्रस्तुत कर सकती है, जिसके बाद अंतर मंत्रालय समिति ये निर्णय लेगी कि प्रतिबंध जारी रखना है या उसे रद्द करना है।
चौदह पॉइंट दो किलोग्राम वाले सब्सिडाइज्ड एल पी जी सिलेंडर के दाम दिल्ली में एक रुपए प्रति सिलेंडर महंगा हो गया। अब नई कीमतें बढ़कर पाँच सौ चौरानवे रुपए पर आ गई है। अन्य शहरों में भी घरेलू रसोई गैस सिलेंडर के दाम आज से बढ़ाए गए हैं। सूत्रों के अनुसार पाकिस्तान ने उत्तरी लद्दाख क्षेत्र में लगभग बीस हजार अतिरिक्त सैनिकों को स्थानांतरित किया है ताकि चीनी सेना के साथ मिलाप किया जा सके। इसके चलते सूत्रों ने संकेत दिया है कि पाकिस्तान भारत पर दो मोर्चा हमला करने का अवसर देख रहा है। महाराष्ट्र सरकार ने कोल्हापुर में मराठी माध्यम के एक कॉलेज की स्थापना करने का निर्णय लिया है। उच्च और तकनीकी शिक्षा मंत्री उदय सामंत ने कहा, ये निर्णय पड़ोसी राज्य में रहने वाली मराठी भाषी आबादी के शैक्षिक जरूरतों को पूरा करने के लिए लिया गया है। उन्होंने कहा कि नया राजकीय महाविद्यालय कोल्हापुर में शिवाजी यूनिवर्सिटी का उपकेंद्र होगा। इसी के साथ कोल्हापुर जिला कलेक्टर प्रस्तावित कॉलेज के लिए पाँच एकड़ का भूखंड प्रदान करेगा, जिसके बाद सभी आवश्यक आधिकारिक अनुमतियां दी जाएंगी। आज की खबरें यही समाप्त होती है। कल फिर मिलेंगे नई और ताज़ा खबरों के साथ। शुक्रिया।